मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का दूसरा बजट शनिवार को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने पेश किया। इस बजट में सरकार ने कई मुद्दों पर बात की। कई क्षेत्रों में सरकार को मिली कामयाबी के साथ ही नई योजनाओं का जिक्र भी किया। इस बजट में आम लोगों को टैक्स में भी कई छूट दी है। वहीं बैंकिंग क्षेत्र में भी सरकार ने कई बड़े ऐलान किए हैं। वहीं बजट में निर्मला सीतारमण ने बैंक में जमा राशि की गारंटी को एक लाख से बढ़ाकर पाँच लाख कर दिया, यानी अब बैंक में पैसा फंसने पर आपको पाँच लाख तक की राशि दी जाएगी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार पिछले साल पीएमसी बैंकों के डूबने से कई लोगों का पैसा डूब गया था, जिसे देखते हुए सरकार ने भविष्य में ऐसी स्थिति के लिए ऐलान किया है। गौरतलब है कि पिछले साल सितंबर में पीएमसी बैंक का कामकाज बंद हो गया था। इससे हजारों जमाकर्ताओं के पैसे फंस गए थे। इसके अलावा भी वित्त मंत्री ने कई क्षेत्रों में बड़े ऐलान किए हैं। बजट के दौरान बैंकों में भर्ती के लिए नई एजेंसियां बनाने के बारे में कहा गया। उन्होंने कहा कि बैंकिंग सेक्टर को बेहतर बनाने पर जोर दिया जाएगा। बजट में सरकारी बैंकों के लिए तीन लाख पचास हजार करोड़ का प्रावधान दिया। इसके साथ ही उन्होंने ऐलान किया कि एलआईसी का एक बड़ा हिस्सा सरकार बेचेगी। वहीं आईडीबीआई बैंक में अपनी हिस्सेदारी सरकार बेचेगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.